Good morning children and dear parents. आज हम लोग एलकेजी के क्लास में हिंदी पढ़ेंगे। हिंदी में हम लोग आज व्यंजन अक्षर के फॉर्मेशन को सीखेंगे। बच्चों, आप लोगों को ध्यान से देखना है कि मिस किस प्रकार से अक्षरों को लिख रही हैं। बच्चों, आप लोगों को पता है कि हिंदी में अक्षर को इन दो लाइनों के बीच में लिखते हैं और लाइन के नीचे लिखते हैं। तो हम लोग अक्षर को लिखना सीखते हैं। बच्चों, व्यंजन अक्षर में पहला कौन सा अक्षर होता है? जी हाँ, पहला अक्षर क होता है। तो हम क को लिखना सीखेंगे। हम ऐसे गोल करेंगे, एक डंडा खींचेंगे और ऐसे पूंछ निकाल देंगे। ये क्या है? क। उसके बाद क्या आता है बच्चों? ख। ख को भी ध्यान से देखना है। ऐसे करके इसका पूंछ निकाल के इसके बगल से एक डंडा खींचेंगे और गोल कर देंगे। ये बन गया ख। उसके बाद ग। ग के बगल वाले लाइन को हम थोड़ा लंबा करेंगे। ये क्या हो गया? ग। बच्चों ध्यान से देखना है। फिर घ, अंगा। अंगा में इसके बगल में हम बिंदु देंगे। बच्चों, उसके बाद हम च को यहाँ लिखेंगे, एक लाइन छोड़कर लिखेंगे। च। च के बाद क्या आता है? छ। बच्चों ध्यान से देखिए कि मिस कैसे लिख रही हैं। छ। फिर ज। उसके बाद झ, फिर य। अब हम फिर एक लाइन छोड़ेंगे और यहाँ से शुरू करेंगे। ट। ट के बाद इसे गोल कर देना है। ठ। ठ के बाद ड। ड के बाद क्या आता है बच्चों? जी हाँ, ड के बाद ढ आता है और ढ के बाद मूर्धन्य न। मूर्धन्य न में भी इसके बगल वाले लाइन को हम थोड़ा बड़ा करेंगे। मूर्धन्य न। मूर्धन्य न के बाद क्या आता है बच्चों? वेरी गुड, त।
त। बच्चों, अब ध्यान देना है हम थ कैसे लिखते हैं। थ को हम इसके ऊपर का छत यहाँ खुला रखेंगे और यहाँ से छत देंगे, तो बन गया थ। उसके बाद द। ध को भी हम लोगों को देखना है बच्चों, इसका भी ऊपर से छत खुला रहता है और यहाँ से हम छत देते हैं, तो बन गया ध। ध के बाद क्या आता है बच्चों? जी हाँ, ध के बाद दंत न। उसके बाद प। प को देखना है बच्चों, से गोल कर कर यहाँ से डंडा खींच देंगे, प। और हम फ को देखेंगे, फ भी प के जैसा ही होता है, आप ध्यान से देखें। फ। उसके बाद ब। फिर ब को भी हम देखेंगे क्योंकि ब भी, उसका भी ऊपर में छत खुला रहता है और बगल का डंडा थोड़ा सा लंबा रहता है और उसके ऊपर हम छत देंगे। ये हो गया भ। और म, म का भी बगल वाला डंडा थोड़ा लंबा रहता है और छत पूरा बंद रहता है। बच्चों, म के बाद क्या आता है? वेरी गुड, म के बाद य आता है। आपको ध्यान से देखना है बच्चों। य, र, र के बाद ल, ल के बाद व। व भी हम ब के जैसा ही लिखेंगे, लेकिन बीच में डंडा नहीं देंगे। व के बाद तालव्य श, तालव्य श के बाद मूर्धन्य श। मूर्धन्य श भी प के जैसा होता है, लेकिन इसमें हम बीच में डंडा देते हैं। मूर्धन्य श के बाद दंत स। दंत स र के जैसा ही होता है, बीच से हम डंडा देते हैं और यहाँ ऐसे कर देते हैं दंत स। दंत स के बाद ह, इसको हम ड के जैसा बनाते हैं आधा, और फिर यहाँ से पूंछ दे देते हैं। ह, छ, त्र, अब व्यंजन अक्षर का आखिरी कौन सा अक्षर होता है बच्चों? वेरी गुड, ज्ञ। इसी प्रकार से आप लोगों को अच्छे से अभ्यास करना है। बच्चों, आज हम लोग कुछ बातचीत को सीखेंगे। अगर हम लोगों से कोई सवाल करता है तो हमें किस प्रकार से जवाब देना है वो हम सीखेंगे। तो बच्चों, अगर आप लोगों से कोई सवाल करता है, आपका नाम क्या है, आपका नाम क्या है, तो आप लोगों को बच्चों अपना नाम तो पता ही है, तो आप लोगों का जवाब होगा मेरा नाम रमन है, या आप लोगों का जो भी नाम होगा आदित्य, अभिनव, तो आप लोगों को कहना है मेरा नाम आदित्य है या अभिनव है। वैसे ही बच्चों, आप लोगों से कोई पूछता है आपके पिताजी का क्या नाम है, आपके पिताजी का क्या नाम है, तो बच्चों आप लोगों को अपने पिताजी का नाम पता है, तो आप लोगों का जवाब होगा मेरे पिताजी का नाम अमन है, या आप लोगों के पिताजी का जो भी नाम होगा उसे हमें यहाँ बोलना है, मेरे पिताजी का नाम अमन है या रमन है, जो भी आपके पिताजी का नाम है आपको वो यहाँ लेना है। वैसे ही आपकी माताजी का क्या नाम है, आपकी माताजी का क्या नाम है, तो बच्चों आप लोगों को अपनी माताजी का तो नाम पता ही है, तो आप लोगों का जवाब होगा मेरी माताजी का नाम सीता है या ज्योति है। जो भी आपकी माताजी का नाम होगा आपको लेना है, मेरी माताजी का नाम ज्योति है या सीता है। अब आपका सवाल है बच्चों, आप कौन सी कक्षा में पढ़ते हैं, आप कौन सी कक्षा में पढ़ते हैं। आप लोगों को तो पता ही है बच्चों कि आप कौन सी कक्षा में पढ़ते हैं, तो आप लोगों का जवाब होगा मैं LKG कक्षा में पढ़ता या पढ़ती हूँ। मैं LKG कक्षा में पढ़ता या पढ़ती हूँ। अब हमारा सवाल है आपके स्कूल का क्या नाम है। अगर आप लोगों से कोई पूछता है आपके स्कूल का क्या नाम है, आप लोगों को अपने स्कूल का तो नाम पता ही है बच्चों, तो आप लोग कहेंगे मेरे स्कूल का नाम Don Bosco Public School है। क्या कहेंगे बच्चों? मेरे स्कूल का नाम Don Bosco Public School है। ऐसे ही आप लोगों को ध्यान से पढ़ना है और सवालों का जवाब देना है।
बच्चों, अभी आप लोग स्कूल नहीं जा रहे हैं क्योंकि कोरोना वायरस का खतरा पूरे देश में फैला हुआ है। इसलिए बच्चों, आप लोगों को घर में ही रहना है और सुरक्षित रहना है। अपने मम्मी पापा की बातों को मानना है और उन्हें परेशान बिल्कुल नहीं करना है। आप लोगों को बच्चों घर का ही खाना खाना है, बाहर का खाना बिल्कुल नहीं खाना है। अपने हाथों को आप लोगों को अच्छे से बार बार साबुन से धोना है और सैनिटाइज़र का इस्तेमाल करना है। मास्क और ग्लव्स का भी इस्तेमाल करना है बच्चों, इससे आप सुरक्षित रहेंगे। आशा करती हूँ कि आप लोग मेरी ये बातें समझ गए होंगे। धन्यवाद।